नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। देखिए यहाँ पर यूके ट्रिपल एस सी की तरफ से एक अपडेट जारी किया गया है, तो इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए। और इसके अलावा हम बात करेंगे आज के वीडियो में जो आने वाले एग्जाम्स है वो कब तक होने की संभावना है, तो उसको लेकर क्या अपडेट है उसको भी हम देखेंगे। फिलहाल हम सबसे पहले देख लेते हैं कि जो आज का ये अपडेट है वो क्या है। तो देखिए जो रिज़ल्ट है आपका पोस्ट कोड में बता देता हूँ fifty two point one R, यह है आपका power transmission corporation of Uttarakhand limited के अंतर्गत जो अवर अभियंता विद्युत और यांत्रिक प्रशिक्षु का पोस्ट कोड 52.1 आर है, इसका रिजल्ट आ चुका है। प्लस यहाँ पर आपका Uttarakhand पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड के अंतर्गत थी आपका अवर अभियंता विद्युत और यांत्रिक प्रशिक्षु पद पोस्ट कोड 52.2 आर का रिजल्ट भी आ चुका है। तो ये रिजल्ट आपके आ चुके हैं और इसमें कुछ बातें कही गई हैं। आई थिंक कंप्लीट रिजल्ट यहाँ पर नहीं दिया गया है, तो जो भी यहाँ पर 150 पदों का यहाँ पर दिया गया है कि परीक्षा परिणाम आपका जारी हो चुका है। तो 150 पोस्ट के जो है आपके रिजल्ट यहाँ पर आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो सभी को यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशंस, और जो भी यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं और जिनके रिजल्ट अभी नहीं आए हैं वो भी आपकी जल्द आ जाएंगे। तो ये है आपके लिए अपडेट, ये देख सकते हैं आप। तो ये है पोस्ट कोड 52.1 और 52.2 आर, तो इनका रिजल्ट अब जारी हो चुका है। देखिए धीरे धीरे यहाँ पर चीज़ें कंप्लीट हो रही हैं, हालांकि इसमें थोड़ा समय लग रहा है रिजल्ट वगैरह आने में। तो उम्मीद करते हैं जो आने वाले एग्ज़ाम्स है वो जल्द हो जाए। एक अपडेट है आज की, वो भी हम थोड़ी सी डिस्कस करते हैं इसके बारे में। देखिए दोस्तों, जो मैं बात कर रहा था यहाँ पर जो अपडेट है ये आपने देखा होगा, जो आने वाले एग्ज़ाम्स है इसको लेकर न्यूज़पेपर में ये बताया जा रहा है कि जो एग्ज़ाम है वो डिले होगा या फिर इंतज़ार करना पड़ेगा यहाँ पर कैंडिडेट्स को। देखिए मुझे ऐसा नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ेगा, खासतौर से lt का एग्ज़ाम मुझे लगता है जून में इसकी अपडेट आ जाएगी, जून लास्ट तक आ जाएगी। आ, वैसे अगर कोविड की बात करें तो कोविड के केसेस यहाँ पर धीरे धीरे कम होने स्टार्ट हो चुके हैं। आज की अपडेट आपने देखा होगा जो कोविड के केसेस हैं वो कम होने शुरू हो गए हैं। और ये मैंने आपको पहले बताया था कि जो मई है उसके आखिर आखिर तक जो डिक्रीज़ है वो बढ़ने लगेगा और जून तक ये पूरी तरह से कम होने लगेगा। तो ये जानकारी मैंने आपको पहले दी थी एक रिपोर्ट के अनुसार जो मैंने बताया था, तो इसी के अनुसार ये देखा जा रहा है। अब उम्मीद करते हैं कि जून में पहले या सेकंड, मुझे ऐसा लगता है कि 15 जून तक जो चीज़ें हैं वो कंट्रोल में आ जाएंगी और जो lt का एग्ज़ाम है ख़ासतौर से वो जून के आखिरी वीक तक उसको अपडेट, उसकी अपडेट आ जाएगी और जून में ही आपको जानकारी मिल जाएगी कि ये एग्ज़ाम कब होने वाला है। तो lt का तो हो जाएगा, लेकिन जो आपका ग्रेजुएट लेवल एग्ज़ाम है जिसमें two point one lakh one nine lakh जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने आवेदन कराया, तो उसमें हो सकता है एक या दो महीने का डिले हो। हालांकि कुछ लोग कह रहे हैं कि बोर्ड के एग्ज़ाम भी हैं तो उसको भी देखना पड़ेगा। हालांकि ये जो एग्ज़ाम्स है वो वन डे एग्ज़ाम होते हैं तो इसे कंडक्ट कराया जा सकता है अगर आयोग चाहे तो। तो ऐसी और कुछ लोग कह रहे हैं कि मानसून है तो इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें भी कहा गया कि मानसून की वजह से, बरसात की वजह से जो एग्ज़ाम है वो नहीं लिए जाते हैं कई बार। तो देखने वाली बात होगी, वैसे अगर लेना चाहे Uksssc तो एग्ज़ाम ले सकता है, ऐसी कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। अगर कोविड केसेस कम हो जाते हैं और जो यहाँ पर लॉकडाउन लगा हुआ है वो अगर वो ख़त्म हो जाता है तो जून में आपको अपडेट देखने को मिल सकती है। आपका क्या कहना है इस बारे में ज़रूर बताएं, अपना जो ओपिनियन है वो आप बता सकते हैं। तो ये दो बातें थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। तो बस आज के लिए इतना ही। स्टे होम स्टे सेफ, धन्यवाद।